साथियों, बहुत पुराने समय से विज्ञान पर कार्य होता चला आया और हमारे जो पुराने ऋषि मुनि थे उन्होंने अपने दिव्य ज्ञान से ये पाया कि बहुत सारी ऊर्जाएं हमारी नेचर में, हमारी प्रकृति में ऐसी होती हैं जिनका हमारे जीवन पर बहुत बड़ा असर पड़ता है। याद करो ज़रा, मंदिर की घंटियां सुबह सुबह बजती हैं और पुराने समय में दादी नानी कहा करती थी, कौवा बोल रहा है कोई आएगा। इस तरह से ध्वनियों का संसार बहुत बड़ा, और आज मैं लेके चलता हूं आपको इस ध्वनि के संसार में कौन से ध्वनि कैसे काम करती है wind chime के कॉन्टेक्स्ट में। आजकल हम यूज़ करते हैं घरों में अपने wind chime, ऑफिस में, फैक्ट्री में। क्या ये रियली काम करती हैं या नहीं करती? करती हैं तो कैसे काम करती हैं, कौन कौन से प्रिकॉशंस, कौन सी सावधानी, आइए बात करते हैं इस वीडियो में।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी Vastu Consultant, Vastu shaastra के एनसाइक्लोपीडिया Dr Anand Bhardwaj.
साथियों, इंटरनेट पर ढूंढते ढूंढते और आपने जैसी खोली मेरी वीडियो, आप पहुंचे आप उस संसार में, उस दुनिया में जहां पर हम आपसे बात करते हैं उन चीज़ों के बारे में जिनके बारे में आपके मन में बहुत सारी उथल-पुथल भी रहती है, जवाब नहीं मिलता। आज का टॉपिक बहुत ज़बरदस्त होने वाला है, यह है ध्वनि के बारे में। आपको पता है कि जब तक हमें किसी चीज़ का मीनिंग ना पता हो तब तक हमारे लिए उसका कोई अर्थ नहीं होता। आपको याद होगा जब भी जैसे सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ था उस समय पर जैसे मैसेज भेजे जाते थे, आज भी होते हैं। जितने भी सिक्योरिटी एजेंसीज होती हैं एक दूसरे के पास मैसेज भेजते हैं और वो कोड्स में भेजते हैं। तो जब कोड को डिकोड करना सीख जाएंगे तो आप समझ जाएंगे कि इन ध्वनियों के पीछे राज क्या होता है। आप याद करिए, पुराने समय में दादी नानी कहती थी आज कौवा बोल रहा है, कोई आ, कोई आएगा। कभी-कभी हमारे घर के सामने कहीं पर कोई डॉग, कोई कुत्ता रो रहा होता है, स्ट्रीट डॉग, और हमें अच्छा नहीं लगता। चिड़ियों की चर्पिंग सुबह सुबह जो है चहचहाना कितना अच्छा लगता है, बच्चे की किलकारी कितनी अच्छी लगती है। इस तरह से घंटियां, और आपको बताया था मंदिर की घंटियां सुबह सुबह अगर सुनाई पड़ जाती हैं आपको तो कितना अच्छा, कितनी पॉजिटिविटी मिलती है। इसका मतलब जो ध्वनि की दुनिया है, संसार है, बहुत विशाल है, दूर तक फैला हुआ है। और इस विशाल संसार के अंदर अगर हम उन ध्वनि को सीख लें, कैच करना और अपने जीवन में यूज़ करना जो हमारे लिए होती हैं beneficial साथियों, तो ये बड़ा रोल प्ले कर सकती हैं। आइए मैं आपको लेके चलता हूँ ध्वनि की दुनिया में, आवाज़ों की दुनिया में। आज हम बात कर रहे हैं wind chime के बारे में। वास्तुशास्त्र के अनुसार सबसे पहले हम बात करते हैं कि wind chime होती क्या। आप देख रहे हैं घंटियाँ होती हैं, ये बेल्स होती हैं बनी हुई, मोस्टली मेटल की होती हैं आमतौर पे, सिरामिक की भी होती हैं, बांस की भी होती हैं बनी हुई, बहुत सारी चीज़ों की बनती हैं, मिट्टी की बनती हैं। अब इनका इनका अर्थ क्या होता है? इनका अर्थ ये होता है कि ये जहाँ पर wind chime को लगाया जाएगा वहाँ के वाइब्रेशंस को ये एनहेंस करेंगे। अगर आपने साइंस विज्ञान पढ़ा हो, कभी फिजिक्स पढ़ी होगी, तो आपको पता होगा कि जो ध्वनि तरंगें होती हैं वो अनंत दूर तक जाती हैं। और ये भी सुनने में आता है कि रामायण महाभारत के समय की जो बातचीत हुआ करती थी, जो संवाद हुआ करते थे कृष्ण अर्जुन के बीच में और इनके सबके बीच में, वो उनको भी डिकोड करने का प्रयास किया जा रहा है, क्योंकि ध्वनि कभी ख़त्म नहीं होती, चली जाती है बहुत दूर तक। अब जो हम अपने घर में wind chime यूज़ करते हैं तो कैसे यूज़ करनी चाहिए, कहाँ यूज़ करनी चाहिए, आज मैं इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो आप देखिए कि कोई भी wind chime, कोई भी घंटी लगाते हैं आप, तो इसकी जो दिशा बनती है, सबसे अच्छी दिशा इसकी बनेगी, इसकी सबसे अच्छी दिशा कहाँ पर बनती है, कौन कौन सी घंटी, कौन सी wind chime कहाँ लगानी चाहिए, इसके बारे में आपको बताता हूँ मैं। सबसे पहले ध्यान करना है कि हमें जो है ज़्यादातर मामलों में जो हम घंटियाँ यूज़ करते हैं, wind chime यूज़ करते हैं, इसको मेटल की यूज़ करते हैं, आमतौर पर करनी भी चाहिए। और दूसरी बात, इसकी संख्या का एक बहुत बड़ा विचार होता है। वास्तु के अनुसार अगर आप कहीं पर घंटियाँ यूज़ करते हैं, कभी wind chime यूज़ करते हैं, तो ये जो दिशाएं होती हैं सबसे ज़्यादा अच्छी दिशाएं होती हैं हमारी ये सब, जहाँ पर कि हम मेटल की, धातु की बनी हुई wind chime यूज़ करते हैं। उस धातु के अंदर कॉपर हो सकता है, एल्युमिनियम हो सकता है उसमें, और आप चाहें तो उसके अंदर आप स्टील की भी ले सकते हैं। कोई भी मेटल, हर तरह की धातु बहुत अच्छी होती है, पीतल की बहुत अच्छी होती है। घंटी का ज़रूरी नहीं है कि जैसे आप देख रहे थे सिर्फ पाइप की बनी हो, ये जो है कोनिकल भी हो सकती हैं, राउंड भी हो सकती हैं, किसी भी शेप की हो सकती हैं। हर घंटे का जो प्रयोजन होता है लगभग एक जैसा होता है। अब देखिए यहाँ पर अगर हम यूज़ करेंगे, कोई भी घंटे में यूज़ करनी है तो ध्यान करना कि नॉर्थ वेस्ट में अगर आपको wind chime यूज़ करनी है तो नॉर्थ वेस्ट में छः पाइप की आएगी, सिक्स पाइप की आएगी, वेस्ट में सेवन पाइप की आएगी। अगर आप सेंटर में, अगर घर में कहीं और अगर यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पर कोशिश करें कि आप जो wind chime यूज़ करते हैं वो पाँच पाइप की यूज़ करें। ये मोटा मोटा सिद्धांत है। अब देखिए कुछ दिशाएं ऐसी होती हैं, पांच पाइप की यूनिवर्सल होती है, आमतौर पे यही संख्या यूज़ करते हैं। अगर आपको घंटियाँ ये बेल यूज़ करनी है, अगर आपको ये wind chime यूज़ करनी है, तो आप ये भी कर सकते हैं कि अगर साउथ ईस्ट में यूज़ करते हैं तो यहाँ पर वुड की ज़्यादा अच्छी रहती है। साउथ ईस्ट में यहाँ पर भी वुड की बहुत अच्छी रहती है, यहाँ भी वुड की चल जाती है। और लेकिन अगर आपको नॉर्थ ईस्ट में यूज़ करनी है तो ध्यान कर लेना बहुत हैवी नहीं होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर कौन कौन सी अच्छी लगती रहती है, ग्लास की, शीशे की बनी होती हैं, सिरामिक की बनी होती हैं।
चीनी मिट्टी की बनी, क्रिस्टल की बनी बहुत अच्छी होती हैं। आपने देखा होगा क्रिस्टल की विंड चाइम भी बहुत ज़्यादा कॉमन है और बहुत अच्छी रहती है, नॉर्थ ईस्ट को बूस्टअप करती हैं और बिल्कुल वही जो क्रिस्टल की हमने नॉर्थ ईस्ट में यूज़ करना है, क्योंकि वो क्या करेगा, हमारे इस दिशा को बूस्टअप करेगा। वही सेम जो चीज़ है हमें, वही हमें जो है साउथ वेस्ट में भी, दक्षिण पश्चिम में भी यूज़ करना है अगर हम करना चाहते हैं तो। पहली बात करना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर करते हैं, मैंने आपको बताया कि जो ध्वनियाँ होती हैं हमारे लाइफ में बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं। अब इसके बाद मैं आपको आगे लेके चलता हूँ लकड़ी की। जो वुड की जितनी भी घंटियाँ होती हैं, जब भी आप लेने जाते हैं, देखिए पहले तो मेटल के अगर आप कहीं से परचेज़ करते हैं, ध्यान से लेना, उसकी आवाज़ जो है ना बजा कर देखना, जहाँ से आप परचेज़ कर रहे हैं फैंसी शॉप में मिल जाती हैं, वास्तु की शॉप पर मिल जाती हैं, और आप चाहें तो अपने आप भी बना सकते हैं। ये शायद किसी ने आपको बताया नहीं, अपने आप बना सकते हैं। आपके पास बहुत सी चीज़ें घर में होती हैं और उनसे बना सकते हैं। कोई भी चीज़ आवाज़ इसकी अच्छी आनी चाहिए, उसको यूज़ करें धागे में डाल के। अब देखिए अगर वुड की यूज़ करनी है तो आप ध्यान करना कि उसको सबसे पहले जब भी परचेज़ करते हैं उसको हल्का सा बजाकर देख ले। बहुत बार जो है ये बनी होती है बांस की लकड़ी की बनी होती है, आवाज़ मीठी होनी चाहिए, कर्कश आवाज़ ना हो, दिल को बुरी लगने वाली आवाज़ विंड चाइम की नहीं होनी चाहिए। इसके बाद ये देखिए, ये हमने क्या किया हुआ है, हमने एक ऐसी जगह पर यूज़ किया हुआ है। ये एक तो सिद्धांत ये हो गया, दूसरा क्या है कि विंड चाइम को आपने वहाँ यूज़ करना है जहाँ से थोड़ी बहुत हवा आती है। आमतौर पे घर के बाहर लगा लेते हैं, एंट्रेंस के पास लगा लेते हैं बहुत बार, इसको कोई समस्या नहीं है। और ऐसे कभी-कभी ड्राइंग रूम में, ड्राइंग रूम और लॉबी के बीच में कई बार आर्च बनी होती है, जिसको कभी-कभी ऐसा लगता है कि हमें यहाँ पर ठीक नहीं लग रहा है हमें, तो वहाँ पर भी कर सकते हैं विंड चाइम। और हाँ, एक आज का जो वीडियो है इसमें सबसे बड़ा जो आपको फार्मूला देने वाला हूँ वो ये है कि बहुत बार आपके मन में आता है कि मेरे घर में डॉक्टर साहब भारद्वाज जी, मेरे घर में एक लाइन में तीन दरवाजे हैं। ऐसे तो सीरियस नहीं होते, पर फिर भी अगर एक से, अगर दो से ज़्यादा दरवाजे होते हैं, तीन हैं, चार हैं, अगर एक लाइन में जाते हैं सबके सब एक साथ खड़े हुए हैं एक कमरे में, तो कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं। देखिए मैं आपको बताता हूँ उस जगह पर जहाँ पर आपके मन में बहुत सारे सवाल आ रहे हैं कि सर मेरा जो कमरा है, मेरे घर के अंदर जो कमरे बने हुए हैं, उन कमरे के अंदर एक लाइन में जो है आपने बोला कि कई दरवाजे हैं। विंड चाइम का जो आज का मेरा वीडियो बनाने का मेन पर्पस वो यही बताना है कि अगर, अगर आपके जो है घर में इस तरह से कमरे बने हुए हैं, मान लेता हूँ एक कमरा आपका यहाँ बना हुआ है और सेकंड कमरा आपने जो है यहाँ बना रखा है, इस तरह से कमरे आपके बने हुए हैं और आपको ये फील होता है, आपको ऐसा लगा कि मेरे घर में जो है ये कमरे बने हुए तो हैं लेकिन इन रूम के अंदर जो है जो दरवाजे हैं वो एक लाइन में आ गए। कैसे आते हैं एक लाइन में दरवाजे, वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए कि ये जो है हमारा, नहीं यार सुन, अब मैं आपको बताता हूँ दरवाजे कैसे आते हैं एक लाइन में। आप देखिए, आप यहाँ से अपने घर के अंदर एंटर करते हैं, यहाँ से एंटर करें, यहाँ पे सामने दरवाज़ा मिल गया, आगे चले ये दीवार है, यहाँ से फिर आपको दरवाज़ा, फिर आगे दरवाज़ा मिल गया। मतलब एक लाइन के अंदर जो है आपको डोर मिलते चले जा रहे हैं, एक लाइन के अंदर वन टू थ्री फोर। जब एक ही लाइन के अंदर कई दरवाजे होते हैं, हम ऐसे दिखाई पड़ता है, तो उसको जो है थ्री डोर्स या फोर डोर्स या five doors in a row बोला जाता है। इस केस में आपने क्या करना है, ये जो बीच का है ना, आप देखिए बीच वाले में ये वाला जो डोर है आपका, इस डोर में या इस डोर में या फिर इस डोर में, इनमें से किसी भी डोर के अंदर अगर आप पांच पाइप की, फाइव पाइप्स की अगर wind chime लटका देते हैं, मेटल की बनी हुई, धातु की बनी हुई, कॉपर हो सकता है वो, और कॉपर हो या कॉपर के अलावा मेटल होता है, अपना स्टील होता है, और बहुत सी चीज़ें होती हैं, पीतल हो सकता है, ब्रास हो सकता है, उसकी अगर आप यहाँ पर कोई भी wind chime लटका देते हैं तो ये वास्तु दोष आपके घर का दूर हो जाता है। वैसे आपको बता दें, ये कोई ऐसा वास्तु दोष नहीं हुआ करता जिसके लिए आप लोग परेशान होते हैं। दूसरी बात, यहाँ पर सवाल क्या आता है, लोग हमसे जो क्वेश्चन पूछते हैं वो ये कहते हैं कि सर हमारे ऐसे नहीं है, उनको ऐसा लगता है कि हमारे जो तीन दरवाजे एक लाइन में आ गए तो वो तीन दरवाजे कैसे हैं। जैसे एक दरवाज़ा जो उन्होंने कहा कि सर हमारा इस कमरे का यहाँ पर बना हुआ है, इस कमरे का दरवाज़ा यहाँ बना है, इसका दरवाज़ा यहाँ बना हुआ है, ये भी देखिए। लेकिन ये तीनों दरवाजे जो है ना, आप देख रहे हैं कहाँ खुल रहे हैं, ये तीनों दरवाजे यहाँ खुलते हैं, ये लॉबी में खुलते हैं, गैलरी में खुलते हैं। ये दरवाजे अगर इस तरह से एक लाइन में, अगर एक नहीं, दो नहीं, चार नहीं, अगर बीस भी आते हैं, इनकी कोई भी रेमेडी आपको नहीं करनी, ये वास्तु दोष कभी नहीं हुआ करता। अब इसके बाद आते हैं, आपको बताते हैं नेक्स्ट पॉइंट कि अगर आपने कभी भी घर में wind chime यूज़ कर रही हैं तो पहली बात, wind chime कभी भी टूटी फूटी नहीं होनी चाहिए, खंडित नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए इसमें एक क्रिस्टल यूज़ किया हुआ है, एमेथिस्ट है ये। कोई भी क्रिस्टल यूज़ करो बहुत अच्छा है, लेकिन ये ध्यान करना क्रिस्टल भी कहीं से क्रैक नहीं होना चाहिए, उसके ऊपर मिट्टी नहीं जमनी चाहिए, ज़्यादा अच्छा रहता है। और एक सबसे बड़ा वहम आज आपके माइंड से निकालूंगा। वहम क्या है कि ऐसा कहते हैं कि जो wind chime कहीं लगी होती है तो उसके नीचे नेगेटिव एनर्जी होती है, उसके नीचे कोई खड़ा होगा, बैठेगा, उसके नीचे से निकल जाएगा तो पता नहीं क्या मुसीबत आ जाएगी, कुछ नहीं आती। होता क्या है कि जो साउंड वेव्स होती है, इसको साउंड के लिए यूज़ करते हैं हम, तो जब साउंड्स होती हैं वो चारों दिशाओं में फैलती है, तो उसके नीचे जो एरिया होता है वो थोड़ा सा वैक्यूम एरिया होता है, उसके नीचे वो पॉजिटिविटी नहीं होती जो कि साउंड से चारों तरफ फैल रही है, जो क्रिएट हो रही है। तो उसके नीचे ऐसा कुछ नहीं है कि नीचे बैठने से आपको कोई मुसीबत आने वाली, ये भी मन से निकाल देना। आज wind chime के बारे में मैंने आपको बहुत सारी बातें बताई। लास्ट में मैं आपसे एक बात और शेयर करना चाहता हूँ, जो हम wind chime यूज़ करते हैं, जितनी भी घंटे यूज़ करते हैं, चाहे वो कैसे भी घंटी हो, पूजा की घंटियाँ होती हैं, शो पीस की होती है, लटकने वाली होती है, लोहे की होती है, साउथ इंडियन होती हैं, मध्य प्रदेश के अंदर जो है जो लोहे की बनाई जाती हैं घंटियाँ वो भी होती हैं, बहुत तरह की घंटियाँ।
सब्जेक्ट बहुत लंबा चौड़ा है, ये बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन इसमें ध्यान ये करना है आपको कि जब भी आप विंड चाइम यूज़ करते हैं तो उसे कहाँ यूज़ नहीं करना आपने। आप ध्यान करेंगे, नंबर एक, आपने कभी भी किसी विंड चाइम को नंबर एक टॉयलेट में यूज़ नहीं करना, किसी भी बाथरूम के अंदर इसको अवॉइड करना है। टॉयलेट के अंदर बहुत बार लोग कहते हैं वास्तु दोष हटाने के लिए टॉयलेट में टांग दो, दो तीन विंड चाइम बढ़िया हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होता, ये बूस्टअप करती है एनर्जी को, ख़त्म नहीं करती। दूसरा क्या करना है, टॉयलेट के अलावा हम बहुत बार क्या करते हैं, भगवान के मंदिर में टांग देते हैं। पूजा में अगर आपको यूज़ करनी है तो जो नॉर्मल हमारी जो है, जो इंडियन कल्चर वाली हमारी घंटियाँ, उनको यूज़ करो, कोई समस्या नहीं है। लेकिन ये जो विंड चाइम होती है, ये वाली विंड चाइम, इनका पर्पज़ वहाँ पर नहीं होता पूरा। तीसरी बात, कहाँ यूज़ नहीं करना इसको, इसको आपको किचन में यूज़ नहीं करना। जब भी हम कोई चीज़, कोई भी जो है ऑब्जेक्ट यूज़ करते हैं, कोई भी चीज़ यूज़ करते हैं, तो उसका एक पर्पज़ होता है, बिना पर्पज़ के नहीं होता। और ये सब जो है यहाँ पर यूज़ करने से कोई फ़ायदा भी नहीं, पर ऐसा नहीं कि कोई बड़ा नुकसान हो जाएगा, पर यहाँ पे कोई सेंस नहीं बनती। सबसे बढ़िया लॉबी में, ड्राइंग रूम में, एंट्रेंस के पास, ये जो आपकी बालकनी होती है, बालकनी में यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे हवा चलती है हल्की सी, तो वो जो है आवाज़ करती है। इस जो विंड चाइम होती है, इसके दो हिस्से होते हैं, दो पार्ट्स होते हैं। एक तो ऊपर से घंटियाँ होती हैं, इसके अंदर उसके एक उसके बीच में से धागा नीचे लटका होता है, उसको कैलून बोलते हैं। वो जो कैलून है वो नीचे रहता है। ये ऐसा नहीं करना आपने कि हाँ भारद्वाज जी ने कहा था घंटियाँ लगाओ बड़ा फ़ायदा होगा, और अभी घंटियाँ ऐसे टांगे कि सिर में टकरानी शुरू हो जाएँ। ये जो मेन हमारी विंड चाइम होगी, जो पाइप होंगे ये ऊपर आ जाएंगे, उनके सेंटर से धागा लटका होगा, जो कि हवा से, बर्ड्स के उड़ने से, के चलने से वहाँ पर, या पंखा चलने से, हमारे आने से, हवा चलने से अपने आप आवाज़ करता है बहुत बार, तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो ये ऐसा नहीं करना कि अपने सिर पे कहीं टकराएं वो। मुझे लगता है इस छोटे से वीडियो में मैंने आपको बहुत कुछ बता दिया। टॉपिक बहुत बड़ा है, इस टॉपिक को एक बार फिर से लूँगा मैं कुछ दिन के बाद। जो अभी पॉइंट्स रह गए हैं, बहुत सारे पॉइंट रह गए हैं, उन पर भी बात करूँगा। मेरे जो भी वीडियो होते हैं वो बहुत सारगर्भित होते हैं, गहराई होती है, लॉजिक होता है उसके पीछे, और साथ साथ बताता हूँ इंडियन कल्चर में कैसे यूज़ करना है जिससे कि आपको मिले इसका बेनिफिट। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात करूंगा मैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक करना मत भूलना, और हाँ, शेयर कर लेना अपने सोशल मीडिया पे कि भारद्वाज जी का एक वीडियो आया बहुत ज़बरदस्त विंड चाइम के बारे में, और उन्होंने बहुत सी बातें बताई हैं हमें। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात करता हूँ आपसे, तब तक के लिए दिया मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू, और बहुत बहुत ध्यान रखिए अपना और अपने परिवार का।